आपको पता, इरान में एक ऐसी punishment होती है, जिसमें guilty को white कपड़े पहना कर, एक white room में lock कर दिया जाता है इस room की walls white color की, door white color का, washroom white color का, सारा infrastructure white color का होता है और यहां तक कि जो food आपको serve किया जाता है, वो भी सिर्फ white rise ही होता है मतलब आपकी life के सारे colors निकाल के उसे colorless बना दिया जाता है इसे कहते है white room torture यहाँ पे white rise भी इसलिए दिया जाता है क्योंकि उसमें आपको कोई taste नहीं मिलेगा तो मतलब आपकी life से taste पे निकाल दिया गया है इस white room में pin drop silence होता है क्योंकि इसे soundproof बनाया गया है जहां सिर्फ आप खुद की आवाज ही सुन सकते हो cells के बाहर guards भी padded shoes में खड़े होते हैं ताकि थोड़ी भी आवाज ना आए और इस तरह के silence में ज़्यादा time रहने से hallucinations होने लग जाते हैं जब को यहां पे रहना शुरू करता है तो कुछ time बाद वो सब कुछ भूलने लगता है दूसरों के बारे में भी और अपनी खुद की identity के बारे में भी कभी-कभी तो लोग उनके parents की शकल भी याद नहीं रख पाते हैं त्रीन दिन से जादा यहां पे टिकना extreme level पे difficult है इस torture को इरान में practice किया जाता है prisoners को mentally break down करने के लिए क्यूंकि उनके according mental pain जादा effective होता है physical pain से और इसी लिए ये torture ये उनी लोगों पे करते हैं जो से deserve करते हैं इस white room torture के बारे में जानने के बाद और countries के prison authorities भी इसे adopt करना चाहरे है आपको क्या लगता है इसे इंडिया में भी adopt करना चाहिए और अगर हाथ तो किस crime के लिए comments में जरूर शेयर करना